गाइस, सेम फील्ड में काम करने वाली देश की दो दिग्गज कंपनियों के बीच एक कॉन्ट्रैक्ट को पाने को लेकर होड़ लगी हुई है। अगर इसे होड़ ना कहकर विवाद कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। और यह विवाद इतना गहरा गया है कि एक कंपनी दूसरी कंपनी जिसे यह कॉन्ट्रैक्ट मिला है, इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई है कि यह कॉन्ट्रैक्ट उसे न मिलकर मुझे मिलनी चाहिए थी। तो कौन सी यह दोनों कंपनियाँ और कैसा है यह कॉन्ट्रैक्ट तथा फैसला किसके हक में आएगा किसके हक में नहीं आएगा, यह तो बात का बात है, लेकिन इस फैसले का इन कंपनियों के शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ेगा, इन्हीं सब मुद्दों पर इस वीडियो में तफसील से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, कंपनी का नाम है टाटा पावर और अडानी पावर। दोनों अपने देश की पावर सेक्टर की दिग्गज और नामी कंपनियां हैं। पावर सेक्टर के अलावा ये रिन्यूएबल एनर्जी और ग्रीन एनर्जी के क्षेत्र में भी काम करती हैं। बेसिकली अगर टाटा पावर की बात करें तो तीनों सेक्टर से बिजली बनाने का काम करता है, जबकि अडानी पावर सिर्फ पावर सेक्टर यानी कि हाइड्रो पावर और थर्मल पावर से बिजली बनाता है, जबकि रिन्यूएबल एनर्जी और ग्रीन एनर्जी से बिजली बनाने के लिए अडानी ग्रुप की एक अलग कंपनी है जिसका नाम है अडानी ग्रीन एनर्जी। वह कंपनी इस सेक्टर से बिजली बनाती है। देखिए, टाटा पावर का जो मार्केट कैप है 80,921 करोड़ रुपया है और शेयर प्राइस है 253 रुपये 50 पैसा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान का यह शेयर प्राइस है हल्का ओवरऑल मार्केट ही डाउन गया था, जिसकी वजह से इसके शेयर प्राइस में भी गिरावट देखने को मिला है। अडानी पावर की अगर बात करें तो इसका मार्केट कैप है 98,082 करोड़ रुपया। देखिए, कुछ समय पहले तक इन दोनों कंपनियों का मार्केट कैप यानी कि वैल्यूएशन सेम हुआ करता था, लेकिन पिछले कुछ समय से अडानी ग्रुप के कंपनियों में जिस तरह से तेज़ी देखने को मिल रही है उसके बदौलत आज अडानी पावर का मार्केट कैप इस कंपनी के मार्केट कैप से काफ़ी आगे निकल चुका है और इसका शेयर प्राइस है 259 रुपया। देखिए, शेयर प्राइस शुरू से ही इसके टाटा पावर के शेयर प्राइस से हल्का 2-4-5 रुपये ज़्यादा ही रहता है, तो यह कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। लेकिन मार्केट कैप कंपनी का जिस तरह से बढ़ रहा है आगे की तरफ, तो मार्केट कैप भी तो शेयर प्राइस बढ़ने से ही होता है। ओवरऑल शेयर प्राइस और मार्केट कैप दोनों अडानी पावर का ही ज़्यादा चल रहा है। अब यहाँ समझेंगे नया विवाद किस चीज़ को लेकर हुआ है। तो देखिए, विवाद शुरू हुआ है 7,000 करोड़ रुपए के एक ट्रांसमिशन कॉन्ट्रैक्ट को लेकर। 7,000 करोड़ रुपए काफ़ी बड़ी रकम होती है और जब इतने रुपए का कॉन्ट्रैक्ट है तो कोई भी कंपनी चाहेगी कि यह प्रोजेक्ट मुझे मिले। यह ट्रांसमिशन कॉन्ट्रैक्ट क्या है, इस कॉन्ट्रैक्ट को आप एक नज़र में समझिए। देखिए, यह एक स्टेट गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है। कौन से स्टेट गवर्नमेंट? तो Maharashtra state government. Maharashtra state government का यह प्रोजेक्ट है, 1000 मेगावाट का प्रोजेक्ट है। मतलब महाराष्ट्र गवर्नमेंट को 1000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत है। तो महाराष्ट्र सरकार की एक संस्था है जिसका नाम है महाराष्ट्र पावर रेगुलेटर कमीशन। तो महाराष्ट्र सरकार ने अपने इस कमीशन से कहा कि आप इस प्रोजेक्ट को किसी बिजली कंपनी से जल्द से जल्द पूरा करा लीजिए। अब देखिए, होता क्या है कि जब भी कोई कंपनी या सरकार टेंडर निकालती है तो उस टेंडर को पाने के लिए एक कॉम्पिटिटिव बिडिंग प्रोसेस होता है, एक नियमावली होती है, उसके तहत बिडिंग पूरी भरी जाती है, जिसके तहत टेंडर उस कंपनी को मिलता है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है कि उस कॉम्पिटिटिव बिडिंग प्रोसेस का पालन नहीं किया गया है। आप देखेंगे तो ये जो महाराष्ट्र पावर रेगुलेटर कमीशन है, इसने बिना किसी बिडिंग प्रोसेस, बिना किसी नॉमिनेशन प्रोसेस को यह 7,000 करोड़ रुपये का प्रोजेक्ट अडानी पावर को दे दिया है। हालांकि यहाँ टाटा पावर ने एफर्ट बहुत किया था, टाटा पावर ने ईमानदारी से कॉम्पिटिटिव बिडिंग प्रोसेस का पालन किया था, जो चीज़ें करनी चाहिए थी किया था, लेकिन टाटा पावर को यह प्रोजेक्ट नहीं मिला। इसी बात से टाटा पावर खफा हो गया और टाटा पावर खफा होकर एक केस फाइल कर दिया अपटेल में। यह अपटेल क्या होता है? Appellate tribunal for electricity limited. यह जो अपटेल है, हर एक राज्य सरकार का अपना एक बोर्ड होता है, मतलब वो स्पेशल बिजली से संबंधित विवादों को सुलझाने के लिए होता है। तो यह महाराष्ट्र सरकार का एक बोर्ड है अपटेल, इसका पूरा मतलब होता है appellate tribunal for electricity limited. और देखेंगे तो यह केस फाइल किया था टाटा पावर ने लगभग 2 माह पहले। यह कोई ताज़ा विवाद नहीं है। विवाद अभी चर्चा में इसलिए आया है क्योंकि अपटेल में जब ये विवाद चल रहा था तो अपटेल ने भी adani Power के हक में यह फैसला सुनाया। इस बात से खफा होकर अब टाटा पावर अपेक्स कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है और जब यह विवाद सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है इसलिए ज़्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है। इसमें यानी कि सुप्रीम कोर्ट में टाटा पावर ने अपटेल का जो जजमेंट था उसी को चैलेंज किया है और अभी यह विवाद सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने में उम्मीद है कि 1 से 2 माह का समय लग सकता है। देखिए, फैसला आने के बाद आगे क्या हो सकता है? आगे यह हो सकता है कि जिसके पक्ष में फैसला आएगा उसके शेयर में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिलेगी। यह भी हो सकता है कि जिसके हक में फैसला नहीं आया उसका शेयर प्राइस डाउन जाए। मतलब न्यूज़ का इफेक्ट तो कंपनियों के शेयर प्राइस पर पड़ता ही पड़ता है। लेकिन या और देखिए अभी Q4 के रिजल्ट भी आने वाले हैं दोनों कंपनियों के, तो बहुत उम्मीद है कि यह जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का Q4 के रिजल्ट के पहले भी आ सकता है। अगर Q4 के रिजल्ट के पहले ही फैसला आता है तो Q4 के रिजल्ट में भी थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि यह एक न्यूज़ की तरह ही काम करेगा। अब बेसिकली समझिए यहाँ होना क्या चाहिए। होना यह चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट को, हालांकि सुप्रीम कोर्ट को तो मैं नहीं समझाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला देगा सोच समझ के ही देगा, लेकिन यहाँ हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि कहीं ना कहीं सरकार, जो महाराष्ट्र की सरकार है, अडानी जो अडानी की कंपनी है वहाँ अडानी पावर उसके फेवरेबल में, उसके पक्ष में काम कर रही है। और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि अडानी पावर को फ़ायदा पहुँचाने के लिए यह जानबूझकर कॉन्ट्रैक्ट अडानी पावर को दिया गया है। वहाँ टाटा पावर की कोई गलती नहीं है। टाटा पावर ने जो कंप्लीट प्रोसेस होता है बिडिंग करने का उसको किया है, ईमानदारी से काम किया है। तो हमें इस बात को समझना होगा और मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट भी इस बात को समझेगा तथा जो फैसला पूर्णतः जो होना चाहिए वही फैसला सुप्रीम कोर्ट सुनाएगा। तो एक छोटा सा अपडेट था जिसके बारे में आपको बताना जरूरी था। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बात करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और मैं बहुत जल्द आपको टेलीग्राम से भी जुड़ने वाला हूँ, वहाँ पर भी जुड़ जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।